सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम प्रति वर्ष UDISE भरते हैं। UDISE हम सभी भरते हैं, प्रत्येक विद्यालय जो भी राजस्थान के सरकारी और प्राइवेट विद्यालय है सभी UDISE भरते हैं। इस वर्ष भी UDISE भरेंगे और पिछले वर्ष भी UDISE भरी है। UDISE भरते वक्त दोस्तों हमने पिछले वर्ष कुछ चेंजेस देखे हैं, जिसमें हमने S D M S portal देखा था। ये student management student management portal था। स्टूडेंट डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के अंतर्गत प्रत्येक विद्यालय की विद्यार्थी की अलग अलग एंट्री की गई थी, जिसमें आधार से उसको वेरीफाई भी किया गया था। उसके लिए दोस्तों उसके संबंध में मैंने एक वीडियो भी जारी किया था जो UDISE plus portal पर बाईस तेईस जो पिछला सेशन था स्टूडेंट वाइज जो एंट्री की थी, जिसमें जी पी ई पी और एस एफ क्या है वो सारी जानकारी हमने ली। इस वर्ष भी सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में UDISE की फीडिंग हमें करनी है और ये फीडिंग है वो नए रूप में एक बार फिर से शुरू हो चुकी है। इस बार है वो प्रोग्रेसिव मॉड्यूल शुरू किया गया है। ये जो पीएम मॉड्यूल है उसमें भी हमें एंट्री करनी है, किस प्रकार करनी है और इसकी जो लास्ट डेट है वो इकतीस अक्टूबर रखी गई है। इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक हमें एंट्री करनी है। अगर विद्यार्थी ज़्यादा है तो आज ही आप एंट्री शुरू कर सकते हैं। इस वर्ष जब हम एंट्री करेंगे तो हमारे सामने तीन तरह के मॉड्यूल रहेंगे। एक तो मैंने आपको बताया पीएम मॉड्यूल जिसमें प्रोग्रेसिव मॉड्यूल है, दूसरा इंपोर्ट मॉड्यूल है और इसके अलावा नीचे की ओर है drop box, inactive student list के रूप में तीन बॉक्स हमारे सामने रहेंगे। इसके संबंध में पहले हम आदेश की बात करें तो समग्र शिक्षा जयपुर की ओर से अतिरिक्त जिला परियोजना की ओर से निकाला गया है। हालांकि ये आदेश मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी समस्त जिला जयपुर को लिखा गया है, लेकिन हम सभी के ऊपर इसलिए लागू होता है क्योंकि UDISE हम सभी को भरनी होती है। तो इसमें लिखा गया है कि भारत सरकार नई दिल्ली के अर्धशासकीय पत्र जो पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस के प्रदेशा निर्देशानुसार तेईस चौबीस में UDISE plus की डाटा फीडिंग समस्त UDISE plus data online DISE portal पर की जानी है और ब्लॉक में मानक डाटा के आधार पर आगामी कार्य योजना बजट भी तैयार किया जाना है। इस कार्य योजना के आधार पर विद्यालय में अध्ययनरत बालक बालिकाओं को भारत सरकार की योजनाओं के अनुसार free uniform, free text books, reimbursement of fees, special training of out of school children K G V P और residential school hostel vocational education system लाभान्वित किया जाता है। UDISE plus वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस की डाटा एंट्री आपको UDISE portal पर प्रारंभ कर दी गई है। आपके परिक्षेत्र में जितने भी विद्यालय आते हैं, चाहे वो राजकीय है या निजी है, उनकी एंट्री आपको करनी है। डाटा फीडिंग का जो अंतिम कार्य है वो इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक रखा गया है, तो समय पर आपको ये कार्य कंप्लीट करना है। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों सुनिश्चित हो लें आप कि ये वीडियो दो पार्ट के रूप में जारी होगा। ये पार्ट वन है, इसके बाद एक दो दिन में पार्ट टू भी जारी किया जाएगा। पार्ट वन के रूप में प्रोग्रेसिव मॉड्यूल क्या है, पीएम मॉड्यूल के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी, आपको क्या-क्या चीज़ें आपके पास रखनी है उसकी जानकारी दी जाएगी। और उसके बाद जो मॉड्यूल टू है या कहते हैं पार्ट टू, इस वीडियो का पार्ट टू जो जारी होगा उसके अंतर्गत जी पी ई पी और एस एफ क्या है उसकी जानकारी दी जाएगी।
ये दो पार्ट में इसलिए जारी किया जा रहा है क्योंकि हो सकता है दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाए, इसलिए हम दो पार्ट में जारी करेंगे। तो बात करें हम Udise प्लस की, तो Udise प्लस आपको गूगल में टाइप करना है। Udise प्लस का ये जो वेबसाइट है आपके सामने आ जाती है, क्लिक कीजिए। क्लिक करने पर department of school education and literacy के लिए जो वेबसाइट है बनाई गई वो आ जाती है। हमें ऊपर की ओर लिस्ट ऑफ ऑल मॉड्यूल के ऊपर यहाँ पे क्लिक करके खोलना है। खोलने पर दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि UDISE plus login for year तेईस चौबीस लिखा आ रहा है। आपको स्टूडेंट मॉड्यूल के अंतर्गत राजस्थान सेलेक्ट करके गो बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने UDISE plus S D M S यानी स्टूडेंट डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का जो वेबसाइट है जो राजस्थान के लिए बनाई गई है वो लॉगिन है वो खुल जाता है। यहीं पे हमें क्लिक करना है। उसके बाद ये जो लॉगिन मॉड्यूल है वो ओपन होता है। तो यहाँ आपको यूज़र आईडी पासवर्ड, आपके जो Udise कोड है, Udise के पासवर्ड है वो डाल के कैप्चा डाल के लॉगिन कर दीजिए। खोलने पर आपके सामने दो तरह के ऑप्शन आएंगे, जहां आपको पहले एकेडमिक ईयर दो हज़ार बाईस तेईस नजर आएगा, उसके बाद एकेडमिक ईयर तेईस चौबीस नजर आ जाएगा। बाईस तेईस की हमने पिछले वर्ष एंट्री कर दी है और तेईस चौबीस की अब हम करेंगे। तो यहाँ इस तीर के ऊपर, एरो के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो स्कूल इन्फॉर्मेशन के रूप में ये डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। इसको हम क्लोज करेंगे तो हमारे सामने ऊपर की ओर है वो विद्यालय की पूरी डिटेल आ जाती है और नीचे एकेडमिक ईयर दो हज़ार तेईस चौबीस लिखा आके उसके बाद यहाँ पे देखिए सभी क्लास में एनरोलमेंट जीरो शो होगा, किसी में भी कुछ भी शो नहीं हो रहा है क्योंकि इसकी एंट्री हमें करनी होगी। यहाँ पे देखिए total enrolment zero, total boys zero, girls zero, transgender zero, सभी कुछ जीरो जीरो ही नज़र आ रहा है। हमें क्या करना है उसकी जानकारी के लिए तो हम यहाँ लेफ्ट साइड में देखिए थ्री डॉट नज़र आ रहे हैं आपको, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने पर दोस्तों ये देखिए विभिन्न ऑप्शन हमारे सामने खुल के आ जाते हैं। यहाँ पे सबसे जो पहला ऑप्शन है वो स्कूल डैशबोर्ड का है, उसके बाद school profile, list of all student, section management of है प्रोग्रेसिव एक्टिविटी। तो यहाँ हम ये जो पीएम मॉड्यूल है यानी progression module, जिसे प्रोग्रेसिव एक्टिविटी बोल सकते हैं, न्यू का एक हाईलाइट हो रहा है, इसी को ओपन करना है। यहाँ पे क्लिक कीजिए तो हमारे सामने तीन तरह के मॉड्यूल ऑन हो जाते हैं। progression module है, इंपोर्ट मॉड्यूल है, drop box inactive student list है। यहाँ तीनों मॉड्यूल हो, शो हो जाते हैं। तीनों के अलग अलग कार्य है जिसके बारे में हम बात करेंगे। बात करें इस progression module की, तो progression module उन बच्चों के लिए है जो पिछले वर्ष भी हमारे विद्यालय में ही अध्ययनरत थे और प्रमोट हो चुके हैं यानी पास आउट हो चुके हैं, उसकी एंट्री हमें यहाँ पे करनी है। कुछ नए बच्चे भी जो हमारे नए बच्चे विद्यार्थी जुड़ चुके हैं उसके लिए भी एंट्री यहीं से शुरू होगी। progression module को फिल करने के लिए आपको करना है गो बटन के ऊपर क्लिक। गो बटन के ऊपर क्लिक कीजिए तो यहाँ पे progression module जो खुलता है वहाँ पे देखिए list of student eligible for promotion from the academic year बाईस तेईस टू तेईस चौबीस, यानी बाईस तेईस से दो हज़ार तेईस चौबीस में जो प्रमोट बच्चे हुए हैं उनके लिए है। यहाँ से आपको क्लास सेलेक्ट करनी है, सेक्शन सेलेक्ट करके गो बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। गो बटन के ऊपर क्लिक करने पर दोस्तों आपके सामने ये इस तरह की डिटेल शो हो जाएगी, जहां सबसे पहले स्टूडेंट कोड नज़र आएंगे, नेशनल कोड और स्टेट कोड प्रत्येक बच्चे के लिए अलग से जारी है।
स्टूडेंट की बेसिक डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगी, उसकी डेट ऑफ बर्थ है, नाम है, मेल फीमेल, माता का नाम है, पिता का नाम है, ये सारी शो हो जाएगी। प्रोग्रेसिव स्टेटस के अंतर्गत 2022-23 लिखा आ रहा है। हमने फर्स्ट क्लास सेलेक्ट की है तो यहाँ पे एक एक ऑप्शन को हमें फिल करना है। अंतिम रूप से यानी लास्ट की ओर हम चलते हैं तो यहाँ आप स्टेटस के रूप में देख सकते हैं अभी पेंडिंग नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, प्रोग्रेसिव स्टेटस के अंतर्गत आपको सेलेक्ट करना है कि विद्यार्थी प्रमोट हुआ है, नॉट पास है, प्रमोट विथआउट एग्जामिनेशन है, discontinue before examination, repeater by choice, ये ऑप्शन आपको नज़र आ जाएंगे। इनमें से जो से सूटेबल है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। यानी बच्चा प्रमोट हुआ है या पास नहीं हुआ है, या प्रमोट हुआ है लेकिन विथआउट एग्जामिनेशन हुआ है, डिसकंटिन्यू से आप अर्थ भी समझ चुके हैं, डिसकंटिन्यू बिफोर एग्जामिनेशन या रिपीटर बाय चॉइस, जो भी है वो जो सूटेबल है वो सेलेक्ट किए करना है आपको। उसके बाद जो मार्क्स है उसकी फीडिंग भी आपको करनी है, यानी 2022-23 में वो कौन सी कक्षा में था जो प्रमोट हुआ है तो उसके कितने मार्क्स आए हैं वो यहाँ फिल करने हैं। Number of days school attendance यानी उसकी उपस्थिति कितनी रही है वो यहाँ पे दर्ज करनी है। स्कूलिंग स्टेटस यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है कि वो बच्चा लगातार सेम स्कूल में ही पढ़ रहा है, जैसे स्टडिंग इन सेम स्कूल या लेफ्ट स्कूल विथ टीसी और विथआउट टीसी, यानी दोनों ऑप्शन आपके सामने है। बच्चा स्कूल छोड़ चुका है टीसी के साथ या विथआउट टीसी, या फिर इसी सेम स्कूल में पढ़ रहा है। उसके बाद जो अगला ऑप्शन आता है वो एक्शन का आता है। एक्शन बटन के अंतर्गत आपको अपडेट करना है। अगर आपसे कोई गलती हो चुकी है आप दोबारा अपडेट कर सकते हैं। करेक्शन का बटन है, करेक्शन कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन आपके सामने उपलब्ध है। जब हम इसको अपडेट कर देते हैं तो हमारे सामने ये स्टूडेंट डिटेल अपडेटेड सक्सेसफुली का मैसेज आता है। हम इसको ओके कर देंगे। तो ये देखिए साथियों कि हमने जो डिटेल एंट्री की है वो सारी यहाँ पे हमने फिल कर दी। ये जो क्लास प्रमोट हुई है वो भी आ गई है। स्टेटस के अंतर्गत डन लिखा आ गया है। अगर हम इसको अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से अपडेट भी कर सकते हैं, करेक्शन भी कर सकते हैं। क्लास के सभी स्टूडेंट का जब हम इस तरह से फिल कर देंगे डेटा तो उसके बाद नीचे आता है फाइनलाइज। ये फाइनलाइज तभी करना है जब एक क्लास की एंट्री कंप्लीट हो जाए। आपको प्रत्येक क्लास की अलग-अलग फाइनलाइज करनी होगी। फाइनलाइज करने पर हमारे सामने है वो वापस एक बार डेटा आ जाता है कि जो स्टेटस हमने है, जैसे प्रमोटेड हुए हैं कितने विद्यार्थी है, दो विद्यार्थी आपको करके दिखाए हैं, not pass zero, promoted without examination zero, left school before examination zero, repeated by choice zero, total दो। ये सारी फाइनलाइज डाटा है वो आपके सामने आ जाता है। आप इसको कंफर्म कर दीजिए अगर सही है, अगर सही नहीं है तो कैंसिल करके दोबारा कर सकते हैं। जब हम कंफर्म कर देते हैं तो promotion activity of all student of class one, ये देखिए क्लास वन की जो मैंने आपको करके दिखाई है, and section A has been successfully completed लिखा आ गया है। हम इसको ओके कर देते हैं। तो ये डेटा हमारा लॉक हो चुका है। लॉक होने के बाद यहाँ पे रेड पॉइंट नीचे आ रहा है, the promotion activity for this section has been already completed.
इसके बाद दोस्तों हम जाएंगे दोबारा इसी सेक्शन के अंतर्गत जहां वीडियो की शुरुआत हमने की थी और इसमें यहाँ पे देखिए लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट का एक ऑप्शन नज़र आ जाएगा आपको, लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट, इसके ऊपर आपको अब क्लिक करना है। तो लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट के अंतर्गत आप देख पा रहे हैं जहां पहले एनरोलमेंट ज़ीरो आ रहा था वो दो हो चुका है, दो बॉयज़ है, गर्ल्स अभी कुछ नहीं है क्योंकि हमने जिसकी एंट्री आपको करके दिखाई वो सिर्फ दो बच्चों की ही करके दिखाई है। उसके बाद नीचे की ओर हम चलते हैं तो बच्चे, बच्चे जो विद्यार्थी के सारे कोड है या फिर जो डिटेल है वो सारी शो हो जाती है। यहाँ पे एंट्री स्टेटस अभी भी not start आ रहा है। Not start कब आएगा? जब हम पार्ट टू वीडियो का जारी करेंगे और पार्ट टू में आपको दिखाएंगे कि इसकी एंट्री आपको किस तरह से करनी है, जिसमें जीपी, ईपी और एसएफ क्या होता है वो सारी एंट्री सेकंड वीडियो में जारी करेंगे। इसके बाद एक और लिस्ट आती है जो लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट दो हज़ार बाईस तेईस विथ प्रमोशन एक्टिविटी के रूप में जारी होती है। यहाँ पे दो बच्चों का जिसको हमने किया है उसका देख लीजिए डन लिखा आ रहा है स्टेटस, और जिसका नहीं किया है उसका कलर ही अलग शो और पेंडिंग दिखा रहा है पेंडेंसी के रूप में। इसके बाद दोस्तों हम प्रोग्रेसिव मॉड्यूल की ओर चलते हैं। तो प्रोग्रेसिव मॉड्यूल में जो हम एंट्री करते हैं शुरुआत में तो गो बटन के ऊपर करते हैं। अब जिसकी एंट्री हमने कर ली है उसकी समरी देखने के लिए व्यू समरी के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर हमने सभी विद्यार्थियों की जो भी कक्षाएं हैं सभी विद्यार्थियों की एंट्री कर दी है, उसको फाइनलाइज भी कर दिया है, तो हम फाइनलाइज प्रोसेस के प्रोग्रेस के ऊपर क्लिक करेंगे। तो हमारे सामने इस तरह का मैसेज आ जाएगा जिसमें finalise progression for academic year बाईस तेईस के रूप में ये प्रमाण पत्र के रूप में है। यहाँ क्लिक करके हम सबमिट करेंगे। सबमिट हम नहीं करेंगे अभी क्योंकि मैंने आपको उदाहरण के रूप में सिर्फ एक कक्षा ही करके दिखाई है। जब सभी कक्षाएं कंप्लीट हो जाती है तो हमें ये एंट्री करनी है। इस तरह डैशबोर्ड में आप देख पा रहे हैं जहां सभी क्लास में जीरो शो हो रहा था वहां अब सेकंड क्लास में दो बच्चे ही शो हो रहे हैं। बाकी की एंट्री अब हम करेंगे, लेकिन अभी जो करके दिखाई है वो दो बच्चे आपको डैशबोर्ड में शो करना शुरू कर देंगे। अब बात कर लेते हैं अपने दूसरे और अगले मॉड्यूल जो इंपोर्ट मॉड्यूल के रूप में है। इंपोर्ट मॉड्यूल के ऊपर गो बटन के दिया हुआ है, यहाँ भी हम क्लिक करके इंपोर्ट स्टूडेंट कर सकते हैं। इंपोर्ट स्टूडेंट मॉड्यूल किस लिए है तो आपको बता दें कि import module is use to import student from other school, यानी अदर स्कूल से जो इंपोर्ट बच्चे करने हैं वो इसके मॉड्यूल से होंगे। In case a student come to your school to admission in sixth class but previous school has not been completed progressive process yet, अभी तक उन्होंने नहीं की है, and did not issue TC to the student, बच्चे को उसने टीसी भी नहीं जारी की है। In the in this case this module will use to import student from other school. और ये इंपोर्ट स्टूडेंट जो हम करेंगे क्लिक करके, अगर दूसरे बच्चे दूसरे विद्यालय से आए हैं जैसी डिटेल मैंने आपको बताई, तो उसको हम नेशनल स्कूल कोड से भी सर्च कर सकते हैं। और national school code of new student can be get by student Aadhaar number and date of birth, यानी आधार नंबर उसकी डेट ऑफ बर्थ से भी हम देख सकते हैं।
तीसरा और अंतिम जो है वो है drop box inactive student list के रूप में। तो ये किस लिए है मॉड्यूल, तो बता दें कि is use to exit the student with TC when complete the last higher class of student और when to go other school और place to take admission in new school after completing और mid of the academic session. यानी इसके अलावा इसमें बताया गया है कि in some other special case if student unfortunately not leave uh, that situation can be done inactive by school. Currently this drop box is state specific for further interstate facility to also provide by MOE. तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी UDISE के पीएम मॉड्यूल के संबंध में, प्रोग्रेसिव मॉड्यूल, प्रोग्रेसिव एक्टिविटी के संबंध में। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद।